हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Finance Wala में। तो दोस्तों आज की वीडियो मैं लेके आया हूं आपके लिए सोना गोल्ड को लेके। इस वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें आपको बताऊंगा मैं जिससे आप सोने को फ्री में खरीद सकते हैं। पहली चीज़ फ्री में खरीद सकते हैं। दूसरी चीज़, जहां से खरीदोगे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बैक्ड होगा, मतलब एक सरकारी स्कीम होगी जिसके थ्रू आप फ्री में सोना खरीद सकते हो। वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, आधे ही अधूरी देख के जाओगे तो समझ में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे, उनको ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। तो बिना आपका वक्त गवाए हुए चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़, सोना हमारे घर में कैसे आता है? गहने के रूप में। जब आप गहने लेने जाते हो सोनार के पास, <clears throat> वो सोना तो देता है, उसके साथ साथ क्या करता है, मेकिंग चार्जेस ये सारी चीज़ें भी लेता है। और उसके बाद पाँच छः साल बाद वो रिवाज पूरा पुराना हो जाता है, तो फिर आप जाते हो सोनार के पास, वो कहता कोई बात नहीं, मेकिंग चार्जेस लगेंगे तो नई चीज़ बना के दे देगा। तो वहाँ पे खर्चा बहुत ज़्यादा हो गया, वहाँ पे तो नुकसान है सोना खरीदने में। दूसरी चीज़, डिजिटल गोल्ड। काफ़ी सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, नाम नहीं लूँगा मैं, जहाँ पे आप डिजिटल गोल्ड खरीद सकते हो, लेकिन खरीदने जाओगे तो वहाँ पे देखोगे कि एक बड़ा अमाउंट आपको जीएसटी के रूप में देना पड़ता है वहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो वहाँ पे भी प्रेफरेबली सही नहीं है सोना खरीदना। अब फ्री में सोना कैसे लें, मैं बताता हूँ। आरबीआई की एक स्कीम है जिसको बोलते हैं sgb, sovereign gold bond. नाम सुना होगा, लेकिन सोना फ्री में कैसे मिलेगा ये नहीं पता होगा। तो Sovereign Gold Bond में क्या कहती है गवर्नमेंट कि आप आओ हमारे पास सोना लो, साल में चार से पाँच बार विंडो खुलती है, गूगल सर्च करोगे आपको डेट्स मिल जाएंगी साल की। <clears throat> सरकार कहती है, आरबीआई कहती है कि आप आओ हमारे पास सोना खरीदो और हम आपका सोना जो है वो आठ साल तक रखेंगे। मतलब बेसिकली जो गोल्ड का रेट चल रहा होगा उस पर आपको एक बॉन्ड इशू करेगी आरबीआई उस रेट पे। तो इसमें आरबीआई एक चीज़ और कहती है कि जो भी मार्केट में गोल्ड का रेट चल रहा होगा, ठीक है, उससे हम फिफ्टी रुपीज़ सस्ता आपको देंगे। और मान लीजिए आपने वन ग्राम फाइव थाउजेंड का सोना खरीदा, जो कैलकुलेशन मैं बता रहा हूँ आप पेपर पे कर लेना साथ में, आपको पता चल जाएगा गोल्ड फ्री में कैसे होगा। आपको करना क्या है कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने फाइव थाउजेंड का वन ग्राम सोना खरीद लिया, पचास हज़ार अगर रेट चल रहा है तो उसको लॉक इन रहेगा आठ साल का। आठ साल बाद क्या होगा कि आपके अकाउंट में गवर्नमेंट क्या करेगी, उस टाइम पे जो रेट चल रहा होगा गोल्ड का उतने पैसे अकाउंट में डाल देगी और आपका जो बॉन्ड होगा वो एक्सपायर हो जाएगा। <clears throat> मान लीजिए आठ साल के बाद जो रेट होगा गोल्ड का वो होगा एट थाउजेंड रुपीज़। आपको क्या करना है, अब एक चीज़ और, हम जो गोल्ड खरीदते हैं वो किन के लिए खरीदते हैं, बच्चों की, बच्चों की शादी के लिए। तो ऑलमोस्ट अगर हम लेके चलें कि चौबीस पच्चीस साल में शादी होती है तो हम इसमें तीन बार इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे ही आठ साल कंप्लीट हुए आपके अकाउंट में गवर्नमेंट ने क्या किया, आठ हज़ार रुपये डाल दिए। आठ हज़ार रुपये जैसे ही आपके अकाउंट में डाले, आपने सेम टाइम sgb फिर से खरीद लिया आठ साल के लिए। फिर से आठ साल बाद क्या हुआ कि उसका रेट चला गया दस हज़ार, तो गवर्नमेंट ने आपके अकाउंट में डाल दिए दस हज़ार रुपये। थर्ड टाइम आपने क्या किया, वही जो गोल्ड था फाइव थाउजेंड वाला टेन थाउजेंड रेट हो गया, तो आपने टेन थाउजेंड में ख़रीदा उसको, और after eight years third time जब आपका टोटल टेन्योर चौबीस साल का हो चुका है, तो मान लीजिए उस टाइम पे जो आपका एक ग्राम का रेट था वो पंद्रह हज़ार रुपये हो चुका है और गवर्नमेंट ने आपके अकाउंट में पंद्रह हज़ार रुपये डाल दिए। अब चौबीस साल कंप्लीट, सोना खरीदा था एक ग्राम, पाँच हज़ार जेब से लगे थे, चौबीस साल बाद वही सोना मेरे हिसाब से मुझे पाँच हज़ार में मिल रहा है, लेकिन मैंने तो कहा था कि आपको फ्री में मिलेगा। वो चीज़ बताता हूँ अभी। गवर्नमेंट इतना ही नहीं कहती, गवर्नमेंट कहती है कि sgb में इन्वेस्ट करो, जितना आप सोना खरीदोगे उसका ढाई परसेंट इंटरेस्ट ब्याज हम अलग से आपको देंगे। पहले आठ साल में हर साल पाँच हज़ार का ढाई परसेंट आपको इंटरेस्ट मिलता रहेगा। दूसरी बार जब सात हज़ार पे ख़रीदा था आपने, तब सात हज़ार के हिसाब से आपके अकाउंट में हर साल ढाई परसेंट का इंटरेस्ट आता रहेगा। उसके बाद जब दस हज़ार पे ख़रीदा था तो हर साल आपके अकाउंट में ढाई परसेंट के हिसाब से उस दस हज़ार पे इंटरेस्ट आता रहेगा। और ये हाफ ईयरली आता है, साल में दो बार आता है। ढाई परसेंट का आधा हाफ ईयरली आएगा और ढाई परसेंट का आधा बाद के छः महीने में आएगा। अब ये चीज़ें कैलकुलेट कर लेना, वीडियो को थोड़ा पीछे करके देखने की जरूरत पड़े तो ज़रूर देखना। आप देखोगे कि जो आपने जेब से भी पाँच हज़ार लगाया था ना, वो तो वापस आएंगे, उससे भी ऊपर हज़ार बारह सौ और एक्स्ट्रा आ गए। ये तो एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको एक ग्राम का। सोचो आपने पचास ए, दस ग्राम लिया होता, एक तोला लिया होता, दस तोले लिया होता, तो आज के, आज से बाईस तेईस चौबीस साल बाद जब आप अपने बच्चों की शादी करने के लिए जाते, जबकि सोने की तभी ज़रूरत ज़रूरत पड़ती है, तो उस टाइम पे आपके पास सोने की टेंशन नहीं होती, आपके पास फ्री का सोना पड़ा होता। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई फाइनेंशियल अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।